ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।
नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway immigration services से। कोशिश होती है लगातार इस चैनल के जरिए STUDY VISA को लेके, यूके को लेके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करते रहे। सो, आज मैं बातचीत करने वाला हूं BIRMINGHAM को लेके। बहुत सारी क्वेरीज आती हैं जहां पर बच्चे का जो प्लान होता है वो BIRMINGHAM जाने का होता है कि बहुत सारे रिलेटिव की रीज़न होते हैं, फ्रेंड्स रीज़न होते हैं। तो BIRMINGHAM के बारे में और उसकी सीट अवेलेबिलिटीज़ के बारे में और सितंबर इनटेक को लेके आपको कब तक उसमें अप्लाई करना है, क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, उसके बारे में मैं आज आपको अपडेट करूंगा। सबसे पहले चाहूँगा इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस आगे भी आपको मिलती रहे और भी रीजन्स को लेके मैं आपके आगे और भी यूनिवर्सिटीज़ और ऑप्शंस रखूंगा। सो BIRMINGHAM यूनिवर्सिटी की अगर हम प्रेजेंटली बात करें तो बर्मिंग सॉरी BIRMINGHAM की बात करें तो इसके अंदर तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं guys. Birmingham City University, University of Birmingham and Aston University. Aston काफ़ी एक्सपेंसिव यूनिवर्सिटी है, similar is University of Birmingham, काफ़ी बच्चों के बजट के बाहर जा सकती है। यहाँ के फीस स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट 15-16 के ऊपर ऊपर रहते हैं, इसीलिए ना तो कोई एजेंट इसको प्रमोट करता है और ना ही बच्चे की प्रेफरेंस होती है। लेकिन बच्चे के बजट में जो सबसे शानदार यूनिवर्सिटी आती है वो आती है Birmingham City University. Birmingham City University की रिक्वायरमेंट की बात करें तो IELTS is mandatory या फिर आप सीबीएसई इंग्लिश का हायर एज स्कोर आपके पास होना ही चाहिए। बेनिफिट ये है कि यहाँ पर स्कॉलरशिप बड़ी है, 3000 पाउंड तक स्कॉलरशिप मिलती है। और उसके बाद बेनिफिट ये है कि अगर आप 10+2 वाले स्टूडेंट हैं, आप बैचलर्स प्रोग्राम में जाना चाहते हैं तो आपका फीस स्ट्रक्चर सबसे कम रहता है, अराउंड 9500 पाउंड के आसपास। और इसके बाद बाकी कई कोर्सेज टू कोर्सेज वेरी भी करेगा, बट एक एवरेज सा मैं लोएस्ट बता रहा हूं कि आप तकरीबन 9500 10,000 के अंदर अंदर ये यूनिवर्सिटी ले सकते हैं। बट ये एक ही मात्र यूनिवर्सिटी है BIRMINGHAM में जो आपके बजट में फिट हो सकती है। इसके अलावा शायद आपको और ऑप्शन ना मिले जो आपके बजट में उतने अच्छे से फिट हो सके। सो BIRMINGHam अगर आप मिस करते हो देन उसके आसपास की भी बात करें तो कोवेंट्री यूनिवर्सिटी है जो 20 से 30 मिनट की दूरी पे है, बट वो भी आपको उतनी एक्सपेंसिव पड़ेगी। लेस्टर यूनिवर्सिटी भी आपको एक्सपेंसिव पड़ेगी। वूस्टर यूनिवर्सिटी पंजाब के बच्चों को प्रेजेंटली अटेंड नहीं कर रही है, and similar is Wolverhampton University. तो BIRMINGHam में ऑल एंड ऑल एक ही ऑप्शन है और ये ऑप्शन मोस्ट लाइकली जून से पहले पहले पैक्ड हो जाएगा। इस चीज़ को आप गारंटेडली मान लो, क्योंकि हमारी खुद की 50 प्लस एप्लीकेशन मेरी सिर्फ इस यूनिवर्सिटी में है। तो it is very much clear sign कि जब भी कोई बच्चा BIRMINGHam जाने की सोचता है तो इसके अलावा उसके पास और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं होता। और अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो अभी एप्लीकेशंस चल रही हैं, कब तक चल पाए ये मैं प्रॉमिस नहीं करता, बिकॉज जब जहां पर डिमांड ज़्यादा हो और सप्लाई कम है, यूनिवर्सिटी एक है, बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, तो डेफिनेटली ये आपको इम्पैक्ट करेगा अगर आप अपना डिसीजन लेट बनाते हो यूके जाने का। सो अपने डिसीजन के ऊपर डबल थॉट ले लें, टाइम से अप्लाई कर लें अगर आप ये अच्छा बेनिफिट लेना चाहते हैं। सबसे कम फीस स्ट्रक्चर है यहाँ पे, सबसे ज़्यादा स्कॉलरशिप है यहाँ पे, और लोकेशन वाइज तो मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, वो तो है ही ज़बरदस्त। सो अगर अपनी एप्लीकेशन को आपने टाइम से नहीं लगाया, एप्लीकेशंस लेट लगी, तो लेट लगी हुई एप्लीकेशंस आप भी जानते हो कि उनकी कोई प्रॉमिस नहीं होती कि उनका कास्ट टाइम से आ सकेगा नहीं आ सकेगा, वो डेफर होंगे नहीं होंगे। सो ये प्रॉब्लम्स आपको आगे जाके फेस करनी पड़ सकती हैं, बिकॉज एक ही यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा लोड रहता है BIRMINGHAM में। So if you want to apply for Birmingham City University then do not waste your time. But जैसे मैंने बताया कि IELTS इज़ मैंडेटरी, अगर IELTS नहीं है तो you must be a CBSE student with 70% plus in English. Thank you. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ AMARJEET Broadway Immigration Services ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਡੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦਵਾਂਗੇ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ। ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ AUSTRALIA ਜਾਂ UK, ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਸ਼ਨਸ ਲੱਭਦੇ ਹੋ ਵਿਦਆਊਟ IELTS, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਿਲੇਗਾ ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਦੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਡੇ ਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੇਸਿਸ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਸਕੋਗੇ। ਤਿੰਨ ਵੱਡੇ ਬੈਨੀਫਿਟ ਅਸੀਂ ਦਵਾਂਗੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸੇਮ ਡੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ UK ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ 5 ਲੱਖ ਤੱਕ ਦੀ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ। ਦੂਸਰਾ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ AUSTRALIA ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਚਾਹੇ UK, ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਕੇਸ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪੈਕੇਜ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮਤਲਬ ਪੈਸੇ ਲਵਾਂਗੇ ਜਿੱਦਣ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਖਿਚਾਵਾਂਗੇ। ਔਰ ਥਰਡ ਵੱਡਾ ਬੈਨੀਫਿਟ, ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਫੀਸ ਹੈ, ਬਟ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਡੇ ਦੇ ਦਿਨ ਓਰੀਜਨਲ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਜ਼ੀਰੋ ਕਾਸਟ ਹੋਊਗੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ VISA ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਸੋ ਬੇਫਿਕਰ ਹੋ ਕੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋ, ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਆਪਣੀ ਬੁੱਕ ਕਰੋ 90238 90238, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਿਨ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ 'ਚ ਮਿਲੋਗੇ। Thank you.
ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।